Hey guys, welcome to Success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों आज की सीरीज में हम डिस्कस करेंगे टॉप 200 ज्योग्राफी के क्वेश्चन। जितने भी candidate Indian Navy tradesman mate का एग्जाम दे रहे हैं, ये वीडियो जरूर देख के जाइएगा। इसमें टॉप आपके जो भी सेलेक्टेड क्वेश्चन यहाँ पे लिए गए हैं जो कि भूगोल के रहने वाले हैं, और ये आपका जीए का पार्ट है, यानी कि जनरल अवेयरनेस का। काफ़ी बच्चे यहाँ पर कमेंट कर रहे थे गाइस कि जीए का लेकर आइए, तो गाइस हम लेकर आ चुके हैं। जैसा कि आपको पहले पता है कि हमने 500 टॉप आपको साइंस के क्वेश्चन कराएं, जनरल साइंस की। इसकी वीडियो देखना चाहते हैं, वीडियो के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी, देख लीजिएगा। और मैंने हिस्ट्री के भी क्वेश्चन कराए गाइस, वो भी 200 क्वेश्चन सारे सेलेक्टेड लिए हैं, जो कि एग्जाम में आने की पूरी पूरी संभावना है। और इसी तरह भूगोल की हम डिस्कस करने जा रहे हैं गाइस। अगर आप इसका भी पीडीएफ परचेज करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, मात्र दस रुपये इसकी प्राइस रखी गई है। और ये रहा अकाउंट नंबर, आप देख सकते हैं, ये I F S C code है और नेम दिलीप कुमार है। आप पेमेंट कर सकते हैं दस रुपये की। उसके बाद स्क्रीनशॉट लीजिएगा टोटली, और स्क्रीनशॉट जब भी लें तो आज की डेट और टाइम मेंशन होना चाहिए, देख लीजिएगा, क्योंकि काफ़ी सारा इशू आ रहा था कैंडिडेट में। और ये रहा व्हाट्सअप नंबर, व्हाट्सअप नंबर पे आपको स्क्रीनशॉट सेंड करनी है आज की पेमेंट करने के बाद। आपको लिखना है कौन सी पीडीएफ आपको चाहिए, साइंस, हिस्ट्री या जीएस, यानी कि आपकी ज्योग्राफी की। अगर दस रुपये एक बार पेमेंट करते हैं तो आपको एक ही पीडीएफ आपको दी जाएगी। ये यूपीआई आईडी है, आप किसी की भी अदरवाइज गूगल पे, फ़ोन पे ऐसे कर सकते हो, यूपीआई आईडी से भी पेमेंट कर सकते हो। इसकी भी स्क्रीनशॉट सेंड कर देना डेट एंड टाइम वाइज। तो चलिए अब हम डिस्कस करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन हमारा निकल के आता है, ध्यान से सुनिएगा और ध्यान से पढ़िएगा। ध्यान रखेगा गाइस, अगर ये वीडियो आपने दो से तीन बार रिवाइज कर ली तो आप आराम से किसी भी एग्जाम्स में जो कि भूगोल पूछा जाता है ऑलमोस्ट 80% मार्क्स करके आओगे गाइस। सारे सेलेक्टेड क्वेश्चन लिए गए हैं। तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन हमारा है, सूर्य के चारों ओर घूमने वाले ग्रहों की कुल संख्या कितनी है? तो टोटल आठ ग्रह हैं और आठों ग्रह घूमते हैं सूर्य के चारों ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी और सूर्य की अधिकतम दूरी कब होते हैं? यानी कि पृथ्वी और सूर्य की जो अधिकतम दूरी है किस दिन होता है? तो चार जुलाई को सबसे ज़्यादा अधिकतम दूरी पृथ्वी और सूर्य के बीच होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, धूमकेतु किसके चारों ओर चक्कर लगाते हैं? तो धूमकेतु गाइस सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते हैं, अब ग्रह मत कर दीजिएगा आप। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सौर प्रणाली का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? तो सबसे बड़ा ग्रह बृहस्पति है। नेक्स्ट है, विश्व के भूगोल का संस्थापक कौन था? तो विश्व भूगोल का जो संस्थापक था वो इरेटोस्थनीस कहा जाता है, यानी भूगोल के अगर जनक कहीं पर कहे जाए तो इरेटोस्थनीस को ही कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वी के मंदाकिनी को सबसे पहले किसने देखा? तो पृथ्वी की जो मंदाकिनी है उसको सबसे पहले गैलीलियो ने देखा। गाइस अगर वीडियो आपको पसंद आई हो लाइक करते रहें, दोस्तों तक जरूर शेयर करें, और कहीं पर भी डाउट लगे, कोई चीज़ अगर अदरवाइज मिस मैच लगे तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं, और आपने कितना क्वेश्चन अटेम्प्ट किया ये हमें भी कमेंट करें।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुध ग्रह को कितने उपग्रह यानी कि बुध ग्रह के कितने उपग्रह हैं? जैसे कि हमारा पृथ्वी के एक उपग्रह है चंद्रमा, तो बुध ग्रह के कितने उपग्रह हैं? तो जीरो, यानी कि कोई भी उसका उपग्रह नहीं है। अब हमें कमेंट करके ये आप ये बताएं सबसे ज़्यादा उपग्रह किस ग्रह के हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य के समीप कौन सा ग्रह है? तो सूर्य के समीप सबसे नज़दीक तो बुध ही है, आपको पता है ये आपका सूर्य है, उसके नज़दीक बुध होता है, देन शुक्र होता है, उसके बाद पृथ्वी होते हैं, अदर देन देन करते आठ ग्रह होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वी अपनी धुरी पर कितने डिग्री झुकी हुई है? तो साढ़े तेईस डिग्री अपनी धुरी पर तिरछा यानी कि लेटी हुई प्रतीत होती है, इस तरह के साढ़े तेईस डिग्री झुकी हुई है। ये हमारा ग्लोब होता है और इस तरह से झुका होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कहाँ पर दिन और रात बराबर होते हैं? तो भूमध्य रेखा पर गाइस दिन और रात बराबर है। जैसे कि ये पृथ्वी है, ये कर्क हो गई, ये मकर हो गई, और जो भूमध्य रेखा होता है इसमें दिन और रात हमेशा के लिए बराबर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुपरनोवा क्या है? तो एक विस्फोटक तारा है जो कि विस्फोट करता रहता है, यही सुपरनोवा है। पृथ्वी की परिधि कितनी है, यानी कि जो उसकी व्यास है कितना है? तो चालीस हजार किलोमीटर पृथ्वी का परिधि है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सौर मंडल का सबसे गर्म ग्रह कौन सा है? तो शुक्र जो है वो सौर मंडल का सबसे गर्म है, बुध मत करके आ जाइएगा, शुक्र होता है सबसे गर्म। किस ग्रह को सांझ का तारा कहा जाता है? तो शुक्र को ही सांझ का तारा कहा जाता है। क्वेश्चन अगर ये पूछा जाए कि किस ग्रह को बुध का तारा कहा जा सॉरी भोर का तारा कहा जाता है, तो ये भी शुक्र को ही कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब सूर्य से पृथ्वी की दूरी अधिकतम होती है तो उसे क्या कहते हैं? तो उसे अपसौर कहते हैं। सूर्य से जिस दिन पृथ्वी की दूरी अधिकतम होती है, किस दिन होती है? चार जुलाई को, तो उसको क्या कहते हैं? अपसौर कहलाते हैं। और जिस दिन कम होती है उसको क्या कहते हैं? तो उस दिन उसको उपसौर कहलाते हैं। तो ये कंफ्यूजन वाला है, लेकिन आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से सबसे ठंडा ग्रह कौन सा है? तो सबसे जो दूर होगा वही ठंडा होगा, तो प्लूटो जो है वो सबसे ठंडा ग्रह है। नेक्स्ट क्वेश्चन, समुद्र में ज्वार भाटा कब आता है? तो पूर्णिमा तथा अमावस्या के दिन ही गाइस समुद्र में आपको ज्वार भाटा देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय दिनांक रेखा यानी कि जो तिथि रेखा है वो क्या है? तो 180 डिग्री अक्षांश है अंतर्राष्ट्रीय दिनांक रेखा। याद रखिएगा, ये सब सारे सेलेक्टेड क्वेश्चन है जो एग्जाम में आने के लिए पूरी पूरी संभावना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व के कितने धरातल में पानी है? तो सेवेंटी परसेंट यानी कि सत्तर परसेंट गाइस पूरे धरातल में सिर्फ पानी है यानी कि जल है। वायुमंडल में सबसे निचली परत क्या है? सबसे निचली परत वायुमंडल की क्षोभ मंडल है। वातावरण में नाइट्रोजन का कितना परसेंट है? टोटल 78% वातावरण में नाइट्रोजन का परसेंट है। आप हमें कमेंट करके बताएं कि ऑक्सीजन का कितना परसेंट है टोटल वातावरण यानी कि वायुमंडल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी के वायुमंडल में पदों की यानी कि मंडलों की, पद नहीं यहाँ पे मंडलों की कुल कितनी संख्या हो सकती है या फिर परतों की कुल कितनी संख्या है? तो यहाँ पर पांच परत हैं, आपको पता है पृथ्वी की, आप कौन कौन है कमेंट कर सकते हैं आपको अगर पता है तो। वायुमंडल की वह परत जहाँ पर रेडियो तरंगों को परिवर्तित करती है, तो आयन मंडल में रेडियो परत जो लगाए जाते हैं कि रेडियो तरंगे जितने भी परिवर्तित यानी कि उपग्रह होते हैं तो सबको वायुमंडल में यहाँ पर स्थापित की जाती है। हमारे रेडियो तरंगे जैसे कि टीवी चलता है, वाईफाई इंटरनेट चलता है, सब कुछ यहाँ पर से किए जाते हैं, वो स्थापित आपको आयन मंडल में ही मिलेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओजोन छिद्र कहाँ पर अवस्थित है, यानी कि किस जगह ओजोन छिद्र हुआ था? तो अंटार्कटिका के ऊपर ही हुआ था, तो ध्यान रखिएगा। आर्कटिक के कहीं ऊपर लिखा मिल जाता है तो कंफ्यूज नहीं होना है। आर्कटिक और अंटार्कटिका दोनों में अंतर है, क्योंकि आपको पता है जैसे ये हमारी पृथ्वी है तो इसके ऊपर में जो ध्रुव होता है पोल, यानी कि नॉर्थ पोल में होते हैं उसको आर्कटिक बोला जाता है, और जो साउथ पोल में होते हैं उसको अंटार्कटिका बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ओजोन परत किस मंडल में पाई जाती है? तो समताप मंडल में ओजोन परत पाई जाती है। नेक्स्ट है, पृथ्वी के वातावरण में सबसे ज़्यादा पाया जाने वाला तत्व कौन सा है? तो सबसे ज़्यादा जो तत्व है वो नाइट्रोजन पाया जाता है, कितना? 78%। चंद्रमा के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो सेलेनोलॉजी कहा जाता है चंद्रमा का अध्ययन को लॉजी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस महासागर के मध्य से अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा गुजरती है? तो किस महासागर से? प्रशांत महासागर से गुजरती है। और अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा कितनी है? तो 180 डिग्री अक्षांश है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तरी गोलार्ध में सबसे लंबा दिन किस दिन होता है? तो उत्तरी गोलार्ध में सबसे लंबा दिन 21 जून को होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्रीन हाउस प्रभाव में कौन सी गैस सर्वाधिक भाग लेता है? तो जलवाष्प गैस, तो ये गलत लिखा गया है, जलवाष्प। देखिए ग्रीन हाउस प्रभाव में सबसे ज़्यादा जो गैस भाग लेती है वो कार्बन डाइऑक्साइड होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तरी गोलार्ध में सबसे छोटा दिन किस दिन होता है? तो 22 दिसंबर को सबसे छोटा दिन होता है। सबसे बड़ा दिन कब होता है? मैंने ऊपर ही भी बताया, 21 जून को होता है। अगर यहीं पर दक्षिणी गोलार्ध आ जाए तो दक्षिणी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन 22 दिसंबर को और छोटा दिन 21 जून को होता है। ये टोटली उल्टा हो जाएगा दक्षिणी गोलार्ध में। वायुमंडलीय दबाव को किसके द्वारा मापा जाता है? तो बैरोमीटर द्वारा उसके दबाव को मापा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वी की सतह की सबसे ऊपरी परत को क्या कहते हैं? तो सबसे ऊपरी परत को क्या कहते हैं? प्रपटी कहते हैं। मिडिल को क्या कहते हैं? और सबसे निचली परत को क्या कहते हैं? उसको मुझे कमेंट करना चाहिए। विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है? सहारा मरुस्थल है। सहारा मरुस्थल कहाँ पर स्थित है? कमेंट कीजिए, वैसे बताई जाएगी नीचे क्वेश्चन में। पृथ्वी का औसत तापमान कितना है? तो पृथ्वी का जो औसत तापमान है यानी कि एवरेज जो टेम्परेचर है 16 डिग्री सेल्सियस है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अक्सर पूछे जाते हैं, एसएससी में पूछे जाते हैं गाइस, तो याद रखिएगा। विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा कौन है? तो सुंदरवन डेल्टा है जो कि वेस्ट बंगाल में स्थित है। यूरोप की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो यूरोप की सबसे लंबी नदी वोल्गा नदी है। संसार में स्वच्छ जल की सबसे बड़ी झील कौन सी है? तो सबसे बड़ी झील है स्वच्छ जल की, मीठे पानी की, तो सुपीरियर झील ही बोली जाती है। विश्व की सबसे लंबी नदी का नाम बताएं। नील नदी है जो कि विश्व की सबसे लंबी नदी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशिया की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? एशिया की सबसे बड़ी नदी यांगसी या फिर यांगटीसी कहीं पर दिखा मिल जाए, जो कि चाइना में बहती है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ज्वालामुखी पर्वतमाला कहाँ पर पाई जाती है? तो ज्वालामुखी जो पर्वतमाला है प्रशांत महासागर में अधिक पाई जाती है। नेक्स्ट है, स्वामी नाम किसने दिया?
यहाँ पर स्वामी नाम किसने दिया गया? गाइस कुछ टाइपिंग में मिस्टेक कर दिया इन्होंने, लेकिन ये क्वेश्चन देख लीजिएगा, ये कुछ दूसरा क्वेश्चन हो सकता है यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व का सबसे ऊंचा ज्वालामुखी है, तो कोटोपैक्सी पर्वत है गाइस, जो कि सबसे ऊंचा ज्वालामुखी है विश्व का। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि अक्सर पूछे जाते हैं, रेलवे में, एनटीपीसी में अभी हाल ही में पूछा गया है इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ज्वालामुखी की सक्रियता अधिक पाई जाती है, तो जितने भी हवाई में गाइस यहाँ पे सबसे ज़्यादा जो सक्रियता है ज्वालामुखी की वो अधिक पाई जाती है वहाँ पर। भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी कौन सा है? तो बैरन द्वीप है, बैरन आइलैंड, जो कि अंडमान निकोबार में स्थित है और ये भारत का एकमात्र है जो कि सक्रिय ज्वालामुखी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिक्टर स्केल का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? तो भूकंप मापने के लिए रिक्टर स्केल का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पहाड़ों पर उगाई जाने वाली मुख्य फसल कौन सी है? तो पहाड़ों पर जो मुख्य फसल उगाई जाती है उसको शकरकंदी बोला जाता है। नेक्स्ट है, काले वन कहाँ पर पाए जाते हैं? तो काले वन जर्मनी में पाए जाते हैं। सवाना घास के मैदान कहाँ पर है? तो ये अफ्रीका में है, याद रखिएगा, घास के मैदान पूछे जाते हैं, देख लीजिएगा। सवाना जो है गाइस घास के मैदान अफ्रीका में मिलते हैं। और कहीं आपको मिल जाए सदाबहार किस्म के वन कहाँ पर पाए जाते हैं? तो भूमध्य रेखा क्षेत्र, यानी भूमध्य रेखा पर सदाबहार वन के जो किस्म है वो सदाबहार आपको भूमध्य रेखा पर ही मिलेंगे। नेक्स्ट है, दक्षिण अमेरिका में शीतोष्ण घास के स्थलों को क्या कहा जाता है? तो पंपास। अगर आपको पूछा जाए सवाना घास के मैदान कहाँ पर मिलते हैं? अफ्रीका। पंपास पूछ लिया जाए तो दक्षिण अमेरिका। अगर आपको डाउन्स पूछ लिया जाए तो ऑस्ट्रेलिया। ये तीनों याद रखिएगा, तीनों काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कहीं ना कहीं आपको मिल जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रबड़ के बगीचे कहाँ पाए जाते हैं? तो शीतोष्ण वन में गाइस रबड़ के अधिकतर बगीचे जो वहीं मिलता है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है यहाँ पर फोन नहीं, ये ऊन होगा, याद रखिएगा, कुछ गड़बड़ हो जाती है गाइस। ऊन, ऊन मतलब आपको पता है, ऊन का सबसे ज़्यादा उत्पादन करने वाला देश है वो ऑस्ट्रेलिया है। ऑस्ट्रेलिया में सबसे ज़्यादा भेड़ पाले जाते हैं, आपको पता है, बहुत ही भेड़, आदमियों की दस गुना ज़्यादा संख्या में आपको भेड़ मिलेंगी। जितना आदमी नहीं है वहाँ पर, जितना यानी कि पॉपुलेशन है उसके दस गुना ज़्यादा आपको भेड़ मिलेगी। और भेड़ से ही आपको क्या मिलता है वहाँ पे ऊन प्राप्त किए जाते हैं, इसलिए ऊन सबसे ज़्यादा जो मिलता है वो ऑस्ट्रेलिया में मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, तंबाकू की खेती के लिए मृदा में कौन सा तत्व जो है वो अधिक होना चाहिए? तो पोटास की मात्रा अधिक होना चाहिए, जिसके लिए तंबाकू अच्छी फसल होगी। विश्व में कॉफ़ी का सबसे बड़ा उत्पादक कौन है? तो ब्राज़ील है कॉफ़ी का सबसे बड़ा उत्पादक। हमारा भारत में सबसे ज़्यादा कॉफ़ी कहाँ मिलता है, किस राज्य में? तो वो कर्नाटक में मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, चावल का सबसे बड़ा उत्पादक देश है? तो चावल का सबसे बड़ा उत्पादक है चीन। भारत मत करके आ जाइएगा, चीन में सबसे ज़्यादा चावल उगाया जाता है। ओलावृष्टि का कारण क्या होता है? तो हिमानीकरण होता है गाइस, जिसके कारण ओलावृष्टि होती है। विश्व में कॉफी का सबसे बड़ा उत्पादक देश ब्राजील, ये पहले भी किया गया है। वायु की आर्द्रता किस पर निर्भर करती है? तो तापमान, स्थान और मौसम तीनों पर निर्भर करती है। ध्यान रखिएगा, वायु की आर्द्रता कहाँ पर होगी ये टेम्परेचर पर बहुत निर्भर करती है।
स्थान होगी, अलग अलग स्थान पर वायु की टेम्परेचर अलग अलग होती है और मौसम जैसा होगा उस पर भी निर्भर करती है। ये क्वेश्चन कहीं पर एक ऑप्शन मिल जाए, कहीं पर दूसरा, कहीं पर तीसरा, तो कन्फ्यूजन कर जाते हैं बच्चे। तो तीनों ऑप्शन ध्यान रहे, उसके अलावा कोई चौथा है तो आप उसे गलत करके आइएगा। नेक्स्ट है, बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है? तो मध्य प्रदेश में है बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान। संसार में स्वर्ण का सबसे बड़ा उत्पादक देश है दक्षिण अफ्रीका, सबसे ज़्यादा सोना पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संसार में माइका का सबसे बड़ा उत्पादक है तो हमारा भारत, जो कि माइका यानी कि अभ्रक का सबसे बड़ा उत्पादक है। विश्व का सबसे बड़ा द्वीप कौन है? तो ग्रीनलैंड है, सबसे बड़ा द्वीप है विश्व का। नेक्स्ट क्वेश्चन, हिंद महासागर की सबसे गहरी खाई कौन सी है? तो सुंडा गर्त है। याद रखिएगा, मेरियाना गर्त प्रशांत महासागर में है। आपको पूछा जाए हिंद महासागर की सबसे गहरी खाई तो सुंडा गर्त है हिंद महासागर की। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वेज नहर किसको जोड़ती है? तो लाल सागर और भूमध्य सागर को स्वेज नहर जोड़ती है। नेक्स्ट है, ग्रेट बैरियर रीफ कहाँ पर स्थित है? कोरल समुद्र में है ग्रेट बैरियर रीफ स्थित है। कोरल समुद्र कहाँ है? ऑस्ट्रेलिया में स्थित है। संसार की स्वच्छ जल का कितना प्रतिशत, जो कितना परसेंट है, स्वच्छ जल का कितना परसेंट है जो कि बर्फ के रूप में भंडारित है? तो स्वच्छ जल का भी गाइस 70 परसेंट सिर्फ बर्फ बना हुआ है, यानी कि टोटली ग्लेशियर में जो है वो भंडारित किया गया है, और मात्र 30 परसेंट यह स्वच्छ जल का जिसे पीने योग्य जल माना जाता है। तो जल की हमेशा बचत करें, जल की बर्बादी ना करें गाइस, बहुत ही इंपॉर्टेंट है जल। प्रवाल भित्ति आज समुद्री प्रथारी रूप है। उष्ण कटिबंधीय वर्षावन में प्रवाल भित्ति सबसे ज़्यादा प्रसारित रूप में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व की सबसे गहरी खाई मेरियाना गर्त कहाँ पर स्थित है? तो प्रशांत महासागर में है मेरियाना गर्त। इसकी गहराई कितनी है अगर आपको पता है तो आप कमेंट कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाक जल डमरू मध्य किसके किसके बीच है? किसके किसके बीच है पाक जल डमरू मध्य? आपको पता है भारत और पाकिस्तान के बीच में पाक स्ट्रेट पड़ता है, और आपको देखिए वही एक यानी कि एक रेखा टाइप की पाक स्ट्रेट वही है, जल संधि होती है, जल डमरू मध्य जल संधि कहलाती है, जिसे किसी समय जो कि श्री राम ने पुल बनाया था तो उसी को अभी इसका पाक जल डमरू मध्य कहा जाता है, आदम पुल के नाम से। नेक्स्ट है, सबसे छोटा महासागर कौन है? तो आर्कटिक है सबसे छोटा महासागर है, सबसे बड़ा महासागर प्रशांत महासागर। विश्व का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? तो ग्रीनलैंड पहले भी बता दिया हूं मैं, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अक्सर पूछे जाते हैं। किस देश को हजार, याद रखिएगा, हजार झीलों की भूमि कहा जाता है? हजार झीलों होगा यहाँ पर, खेलों नहीं, हजार झीलों की भूमि कहा जाता है। तो फिनलैंड में सबसे ज़्यादा झील पाते जाते हैं। कहीं पर आप जाओ फील्ड में घूमने आप जाइएगा तो अगर थोड़ी सी दूर आप जाइएगा वहाँ से दो तीन झील, यानी नज़दीक में आपको झील ही मिल जाती है। जैसे भारत में खेत आपको ज़्यादा मिलते हैं, वहाँ जाने पर आपको सिर्फ झील ही दिखाई देगी। तो ये फिनलैंड है। और याद रखिएगा फिनलैंड एक करंट अफेयर्स में डेटा बताऊं तो संसार का सबसे बड़ा खुशहाल देश है गाइस फिनलैंड। सबसे ज़्यादा यहाँ पर खुशी लोग रहते हैं, यानी खुशी में जो आपका खुशहाल जो इंडेक्स है, हैप्पी इंडेक्स में, वो फर्स्ट रैंक आपका फिनलैंड का है।
संसार की छत किसे कहा जाता है? तो पामीर का पठार को संसार की छत कहा जाता है। अंधकार महाद्वीप किसे कहा जाता है या फिर अंधा महाद्वीप के मिल जाए, काला महाद्वीप मिल जाए तो सभी को अफ्रीका को ही कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत और पाकिस्तान की कौन सी रेखा अलग करती है? यानी कि भारत और पाकिस्तान को जो है उसके बीच में कौन सी रेखा है? तो रेड क्लिफ रेखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैकमोहन रेखा द्वारा अलग किए जाने वाला देश है। तो भारत और चाइना के बीच में जो रेखा अलग करती है उसे मैकमोहन रेखा कहते हैं। और याद रखिएगा, जैसे कि हमारा ये इंडिया है और यहाँ पर अगर मैं देखूँ तो इस जगह अरुणाचल प्रदेश की जगह भारत और चाइना को अलग करती है, उसे क्या कहते हैं? वो आपका कहलाता है मैकमोहन रेखा। लेकिन आपको यहाँ पे लद्दाख और चाइना के जगह मिल जाए कि यहाँ पर कौन अलग कराता है, तो यहाँ पर एलएसी उपलब्ध होता है। एलएसी यानी कि लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल। यहीं पर मैं पाकिस्तान की मैं बात करूँ तो पाकिस्तान जैसे कि आपका ये है और ये हमारा प्यारा भारत है, तो इस जगह से अगर कनेक्टेड है तो ये रेड क्लिफ कहलाता है। और यहाँ पे जो कनेक्टेड होता है पाकिस्तान से वो एलओसी कहलाता है, यानी कि लाइन ऑफ कंट्रोल। तो ये सब काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यूपीएससी लेवल तक पूछा जाता है, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संसार का सबसे अधिक जो द्वीप है आदर द्वीप वो दक्षिण अमेरिका में है, यानी कि सबसे ज़्यादा द्वीप जो समूह मिलता है आदर द्वीप में वो दक्षिण अमेरिका के है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सहारा रेगिस्तान किस महाद्वीप में स्थित है? तो अफ्रीका महाद्वीप में सहारा रेगिस्तान स्थित है, मैंने बताया था पहले। पेरू की राजधानी क्या है? पेरू की राजधानी है लीमा। विश्व का सबसे ऊंची पर्वतमाला है, तो सबसे ऊंची पर्वतमाला है वो हिमालय है। यहीं पर पूछा जाए विश्व का सबसे ऊंचा पर्वत है तो माउंट एवरेस्ट है, जिसकी ऊंचाई है 8850। अगर कहीं मिल जाए तो इसे भी करके आइएगा, और 8848 में मिल जाए तो इसे भी करके आइएगा, लेकिन दोनों में से एक ही ऑप्शन देखने को मिलेगा, कंफ्यूजन आपको नहीं होना है। जो न्यू मापी गई है गाइस, चाइना और नेपाल यहाँ पर हर दो साल में एक बार मापते हैं आपकी माउंट एवरेस्ट को, तो दो सेंटीमीटर कभी एक सेंटीमीटर उसमें वृद्धि हो जाती है। भारत का सबसे ऊंचा पर्वत है, भारत का सबसे ऊंचा पर्वत केटू, यानी कहीं पर केटू में मिल जाए, केटू यानी गॉडविन ऑस्टिन, ये सबसे ऊंचा पर्वत है। और विश्व की सबसे ऊंच लंबी पर्वतमाला तो एंडीज पर्वतमाला है। विश्व की सबसे ऊंची पर्वतमाला हिमालय है और विश्व की सबसे लंबी पर्वतमाला वो एंडीज पर्वत है। कंफ्यूजन नहीं होना है। Next question, Great Barrier Reef कहाँ पर स्थित है? ऑस्ट्रेलिया में स्थित है। और किस समुद्र में स्थित है आपको पता है, आप बताइए हमें। अल्प्स पर्वत श्रृंखला किस महाद्वीप में स्थित है? ये यूरोप में स्थित है, याद रखिएगा, अल्प्स पर्वत श्रृंखला। नेक्स्ट क्वेश्चन, रेड इंडियन किस देश के मूल निवासी को कहा जाता है? तो उत्तरी अमेरिका में जो हमारे इंडियन पाए जाते हैं यानी उनको रेड इंडियन कहा जाता है। इंडियन है, हमारे भारत के मूल निवासी होते हैं। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य है तो राजस्थान, और क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे छोटा राज्य वो गोवा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्षेत्रफल की दृष्टि से संसार में भारत का कौन सा स्थान है? क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत में सातवां स्थान है। और जनसंख्या की दृष्टि से भारत का कौन सा स्थान है? अभी दूसरा है, लेकिन जैसे ही 2021 की अभी जनगणना होगी उसके बाद लगता है कि मुझे पहला हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के दक्षिणतम बिंदु क्या है? तो इंदिरा पॉइंट कहा जाता है, जो दक्षिणतम बिंदु से इंदिरा पॉइंट, और सबसे जो आपका उत्तरी बिंदु होगा वो आपका जो हो जाए इंदिरा कॉल।
सूर्य मंदिर किस राज्य में स्थित है? उड़ीसा में सूर्य मंदिर स्थित है। भारत का क्षेत्रफल पाकिस्तान से लगभग कितना गुना बड़ा है? तो पाकिस्तान से लगभग चार गुना बड़ा है और ये पाकिस्तान चाहता है भारत को कब्जा कर लेना। आप समझ सकते हो कितनी औकात कितनी है भारत के सामने। सरक्रीक कहाँ पर स्थित है? तो भारत पाक की सीमा पर जो है वो सरक्रीक स्थित है और भारत पाक की सीमा पर सरक्रीक कहाँ? तो ये गुजरात में स्थित है। याद रखिएगा, सरक्रीक जो है आपका गुजरात में स्थित है। किस देश के साथ भारत की सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा लगती है? तो सबसे ज़्यादा अंतर्राष्ट्रीय सीमा हमारा पड़ोसी देश बांग्लादेश के साथ लगती है। पाकिस्तान या फिर चाइना मत करके आना है। भारत के समीप सबसे छोटा समुद्र कौन सा है? तो मालदीव समुद्र ही है। सबसे छोटा देश कौन सा है? तो ये मालदीव है। द्वीप आपको मिल जाए सबसे छोटा द्वीप तो ये मालदीव है। सबसे छोटा द्वीप गाइस मालदीव ही है। भारत में सर्वाधिक जनसंख्या किस राज्य में है? तो उत्तर प्रदेश में। और भारत में सबसे कम जनसंख्या किस राज्य में है? और वो सिक्किम में है। ये सब इजी क्वेश्चन है लेकिन इंपॉर्टेंट है। झारखंड के उत्तर में किस राज्य है? तो उत्तर में आपका बिहार है। कामाख्या देवी मंदिर कहाँ पर स्थित है? कामाख्या देवी मंदिर जो है असम में स्थित है और इसी दिन एक मेला लगता है अंबुबाची मेला, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। किसी भी एग्जाम्स में अभी आरआरबी एनटीपीसी में लगभग हमको लगता है ये पाँच से छः बार आ चुका है, तो आने की पॉसिबल है। अंबुबाची मेला कहाँ लगता है? तो असम में लगता है और कामाख्या देवी मंदिर के दिन पूजा होती है और उसी के दिन अंबुबाची मेला लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो ये असम में स्थित है और किसके लिए फेमस है? एक सींग वाले गैंडे के लिए। रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? रणथंभौर आपका राजस्थान में स्थित है। नेक्स्ट है, हीराकुंड बांध किस नदी पर बना है? तो महानदी उत्तराखंड में हीराकुंड बांध बना है। उत्तराखंड की ग्रीष्मकालीन राजधानी कौन सी है? तो उत्तराखंड की एक नई राजधानी बनाई गई है गैरसैंण। उत्तराखंड की जो आपकी राजधानी वो देहरादून है, लेकिन ग्रीष्मकालीन यानी कि ग्रीष्मकालीन जो गर्मी में ट्रांसफर कर दी जाती है वो आपकी जो राजधानी वो गैरसैंण बनी है। आपको पता है, मैं बता दूं अभी उत्तराखंड की हाल ही में सीएम जो त्रिवेंद्र सिंह रावत है उन्होंने इस्तीफा दे दिया था। तो अभी नए सीएम कौन बने आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं, रिसर्च करके बताएं, लेकिन सही आंसर देने की कोशिश करें आप, क्योंकि पता होना चाहिए, क्वेश्चन में पूछा जा सकता है। ये लेटेस्ट हुआ है, बहुत बड़ा आपकी पलट से सरकार पलट चुकी है, तो एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट यहाँ पे क्वेश्चन बन जाता है एग्जाम्स आपकी दृष्टिकोण से। वर्तमान में भारत में कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं? तो टोटल कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं? ये आठ आठ बजे कैसे लिखा गया, आठ है टोटल, याद रखिएगा। भारत की स्थल सीमा रेखा जो है लगभग कितना किलोमीटर है? तो पाँच पंद्रह हजार दो सौ किलोमीटर है भारत की स्थलीय सीमा रेखा। भारत में किस राज्य में सबसे लंबी तटीय रेखा? तो भारत की सबसे ज़्यादा जो लंबी तटीय रेखा यानी कि सबसे ज़्यादा समुद्र से लगा हुआ जो राज्य है वो गुजरात है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खैबर दर्रा कहाँ पर है? तो खैबर दर्रा पाकिस्तान में है, भारत में करके मत आ जाइएगा। नेक्स्ट है, सिलिकॉन वैली किस शहर को कहा जाता है? तो हमारा बेंगलुरु को सिलिकॉन वैली कहा जाता है, इसे बगीचों का शहर भी कहा जाता है। साइलेंट वैली कहाँ पर स्थित है? तो ये केरल में स्थित है साइलेंट वैली। अगर आपको मिल जाए फ्लावर वैली यानी कि फूलों की घाटी कहाँ पर स्थित है? तो आपका उत्तराखंड में स्थित है।
सिमलीपाल नेशनल पार्क कहाँ पर स्थित हो? तो सिमलीपाल उड़ीसा में है। उड़ीसा में ही आपका चील, आपका चिल्का झील है, याद रखिएगा। अरावली पर्वतमाला किस राज्य में है? तो राजस्थान में है अरावली पर्वतमाला। भारत की तट रेखा की लंबाई लगभग कितनी है? 7500 किलोमीटर तटीय रेखा है और स्थलीय से रेखा कितने बताया ना मैंने, 15200 किलोमीटर। ये सब जरूरी है, याद रखिएगा टोटली। कंचनजंगा किस राज्य में स्थित है? कंचनजंगा सिक्किम में स्थित है। आप जाइएगा तो बहुत ही अच्छी जगह है वहाँ पर, टाइगर हिल से आराम से दिख जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सबसे घनी आबादी वाला राज्य है? तो सबसे घनी आबादी वाला राज्य बिहार है और सबसे ज़्यादा जनसंख्या है वो उत्तर प्रदेश का है। भारतीय मरुस्थल को क्या कहा जाता है? जो कि थार स्थल, थार मरुस्थल कहा जाता है और अधिकतर यहाँ पर राजस्थान और गुजरात के एरिया तक फैला हुआ है। गोंड जनजाति किस राज्य में पाए जाते हैं? ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अक्सर पूछे जाते हैं, जो कि मध्य प्रदेश में गोंड जनजाति पाई जाती है। और ओंग जनजाति किस राज्य में पाए जाते हैं? तो अंडमान निकोबार में सबसे ज़्यादा जनजाति जो है वो ओंग जनजाति पाई जाती है। केरल के तट को क्या कहते हैं? तो मालाबार तट केरल, केरल के तट को कहा जाता है। गारो खासी जयंतियाँ की पहाड़ियाँ कहाँ पर मिलती है? तो ये मेघालय में मिलती है, याद रखिएगा। चिल्का झील उड़ीसा में स्थित है। लक्षद्वीप में कितने द्वीप हैं? तो टोटल 36 द्वीप है लक्षद्वीप और ये अरब सागर में लक्षद्वीप स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राउरकेला स्टील प्लांट किस नदी के किनारे स्थित है? तो ब्राह्मणी नदी के किनारे राउरकेला स्टील प्लांट स्थित है। और आपको कहीं पर पूछ दिया जाएगा इस कि राउरकेला स्टील प्लांट जो है किस देश की सहायता से बना गया था? तो राउरकेला स्टील प्लांट जर्मनी के सहायता से बनाया गया था। यहीं पर आपको पूछ दिया जाए कि बोकारो स्टील प्लांट किस देश की सहायता से बना गया था? तो बोकारो स्टील प्लांट सोवियत संघ यानी कि रूस के सहायता से बनाया था। और भिलाई स्टील प्लांट भी रूस के सहायता से बना था। दुर्गापुर स्टील प्लांट पूछ जाए तो ये आपका यूके यानी कि इंग्लैंड के सहायता से बना था। चारों क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है गाइस, जो मैंने बताया उसको पॉज यानी कि पीछे करके दोबारा सुन लीजिएगा। चारों में से कोई एक ना कोई क्वेश्चन पूछा मिल, देखा मिल जाएगा किसी भी एग्जाम्स में आपको। नेक्स्ट है, अयोध्या किस नदी के किनारे स्थित है? तो सरयू नदी के किनारे। भागीरथी, भागीरथी नदी है वो कहाँ से निकलती है? तो गोमुख से निकलती है भागीरथी नदी। सिंधु नदी का उद्गम स्थल कहाँ है? ये मानसरोवर झील से निकलता है सिंधु नदी, और यहाँ पर आपको पता है यहीं से ब्रह्मपुत्र नदी का मुहाना है, वहीं से निकलती है। भारत की सबसे लंबी सहायक नदी कौन सी है? तो भारत की सबसे लंबी सहायक नदी यमुना नदी है, और किसकी सहायक नदी है? तो ये गंगा की सहायक नदी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुंदरवन का डेल्टा कौन सी नदी बनाती है? तो गंगा और ब्रह्मपुत्र दोनों मिलकर एक डेल्टा का निर्माण करते हैं, उसको सुंदरवन डेल्टा कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोदावरी नदी कहाँ से निकलती है? तो अमरकंटक की पहाड़ी जो आपका नासिक में स्थित है, यहाँ से गोदावरी नदी निकलती है। नासिक किस नदी के तट पर स्थित है? तो गोदावरी नदी के तट पर स्थित है।
जोग जलप्रपात है वो किस नदी पर स्थित है? तो शरावती नदी कर्नाटक में जोग जलप्रपात या फिर गरसोपा जलप्रपात मिलता है, दोनों एक ही नाम है, जोग या गरसोपा, वो शरावती नदी कर्नाटक में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धुआंधार जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? तो ये नर्मदा नदी पर स्थित है। नेक्स्ट है, अलमाटी बांध किस नदी पर स्थित है? तो ये कृष्णा नदी पर अलमाटी बांध आपका कर्नाटक में स्थित है। नेक्स्ट है, मेट्टूर बांध किस नदी पर बनाया गया है? तो मेट्टूर बांध है कावेरी, ये मेरी नदी है, कावेरी नदी, याद रखिएगा। कोई चीज़ यहाँ पे मिस्टेक हो जाती है आप उसको सही कर लीजिएगा जब ये पीडीएफ आप लीजिएगा तो। मेट्टूर बांध कावेरी नदी पर स्थित है। भारत में सबसे अधिक वर्षा कहाँ होती है? तो मसीन राम में होती है सबसे ज़्यादा वर्षा। मसीन राम किस राज्य में है? कमेंट कीजिए आप। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के किस राज्य में जाड़े के मौसम में वर्षा होती है? तो तमिलनाडु में है गाइस, जाड़े के मौसम में बहुत ही तेज वर्षा होती है, लगभग आठ से दस दिन लगातार वर्षा होती ही रहती है। दुधवा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो ये उत्तर प्रदेश में स्थित है। भारत का संपूर्ण उत्तरी मैदान किस प्रकार की मृदा से बना है? अधिकतर जो है जलोढ़ की मृदा से बना है संपूर्ण उत्तरी मैदान। भारत का सबसे पुराना नेशनल पार्क कौन है? तो हेली नेशनल पार्क भारत का सबसे पुराना नेशनल पार्क है। और हेली नेशनल पार्क ये पूछा जाने वाला क्वेश्चन है, याद कर लीजिएगा, रट लीजिएगा। और ये हेली नेशनल पार्क किस आपको मिलेगी राज्य में? तो उत्तराखंड में मिलेगी। 1936 में इसकी फॉर्मेशन हुआ था, लेकिन इसका नाम चेंज कर दिया गया और अभी हम इसको जानते हैं जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क से, लेकिन पुराना नाम क्या था? Hailey national park. Next question, Bharat में सबसे ज़्यादा बाघ किस राज्य में पाए जाते हैं? तो सबसे ज़्यादा बाघ मध्य प्रदेश में, उसके बाद कर्नाटक में मिलता है। नेक्स्ट है, काजीरंगा राष्ट्र काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान जो है वो किसके लिए फेमस है? तो ये एक सिंग वाले गेंडे के लिए फेमस है। नेक्स्ट है, मृदा अपरदन को रोका जा सकता है, तो अधिक से अधिक वृक्षारोपण करके मृदा जो अपरदन है उसे हम रोक सकते हैं। तो वृक्षा जरूर रोपिए, वृक्ष लगाना बहुत ही आपकी पर्यावरण के लिए संतुलित है। नेक्स्ट है, भारतीय सब्जी शोध संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो वाराणसी में है भारतीय सब्जी शोध संस्थान। भारतीय चावल अनुसंधान संस्थान तो ये कटक आपका उड़ीसा में स्थित है। भारत का राष्ट्र फल क्या है? तो आम है। भारत में अभ्रक का सर्वाधिक उत्पाद सबसे ज़्यादा कहाँ पर अभ्रक पाया जाता है? तो आंध्र प्रदेश में पाया जाता है और विश्व का सबसे बड़ा अभ्रक उत्पादक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पश्चिम बंगाल में रानीगंज का संबंध है, तो कोयला क्षेत्रों के लिए रानीगंज का संबंध है, अधिक मिलता है पश्चिम बंगाल में। नेक्स्ट है, झारखंड में कोयला की खाना स्थित है, तो झारखंड में झरिया जिले में आपकी झरिया स्थित में मिल जाएगी, जो कि सबसे ज़्यादा कोयला मिलता है। देश के कुल कोयला उत्पादन में झारखंड की भागीदारी कितनी है? टोटल 20 परसेंट केवल उत्पादन झारखंड ही करता है देश की कोयला उत्पादन में। नेक्स्ट है, भारत में यूरेनियम का उत्पादन सबसे ज़्यादा कहाँ पर होता है? तो झारखंड के जादूगोड़ा में गाइस यूरेनियम का सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है। नेक्स्ट है, गुजरात का सर्वाधिक महत्वपूर्ण तेल क्षेत्र है, तो अंकलेश्वर में गुजरात में सबसे ज़्यादा तेल मिलता है। बोकारो स्टील प्लांट की स्थापना किस देश की सहायता से हुई थी? तो सोवियत संघ, मैंने बताया था, जो कि रूस की सहायता से हुई थी, उसमें सोवियत संघ था, याद रखिएगा।
नेक्स्ट है, भिलाई स्टील प्लांट किस राज्य में स्थित है? तो भिलाई स्टील प्लांट आपका छत्तीसगढ़ में स्थित है। खेतड़ी किसके लिए प्रसिद्ध है? तो खेतड़ी तांबा उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान कर्नाटक में है और बांधवगढ़ आ जाए तो आपका ये मध्य प्रदेश में है। दोनों में कंफ्यूजन होती है, बांदीपुर आपका कर्नाटक है, बांधवगढ़ आपका जो है मध्य प्रदेश में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय रेल के डिब्बे कहाँ बनाए जाते हैं? तो कपूरथला पंजाब और पेराम्बूर तमिलनाडु, दोनों जगह आपको मिलते हैं भारतीय रेल के डिब्बे बनाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दक्षिण भारत का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है? तो कोयम्बटूर को दक्षिण भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है। उत्तर भारत का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है? आप हमें कमेंट करें। नावा सेवा बंदरगाह जो है वो कहाँ पर स्थित है? तो नावा सेवा या फिर आपको पंडित जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह है, ये आपका मुंबई में स्थित है। भारत का कृत्रिम बंदरगाह कौन सा है? तो चेन्नई ये जो है वो कृत्रिम बंदरगाह है। पारादीप बंदरगाह किस राज्य में स्थित है? तो पारादीप ये उड़ीसा राज्य में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस बंदरगाह को भारत का द्वार कहा जाता है? तो मुंबई को भारत का प्रवेश द्वार कहा जाता है। मुंबई का बंदरगाह को भारत का प्रवेश द्वार कहा जाता है, याद रखिएगा। भारत की सर्वाधिक बड़ी जनजाति है तो गोंड सबसे ज़्यादा जनजाति, सबसे बड़ी जनजाति गोंड ही है। और किस राज्य में मिलेगा आपको? ये मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा मिलता है। गुरु गोविंद सिंह की समाधि स्थल कहाँ पर है? तो नांदेड़, याद रखिएगा नांदेड़ में गुरु गोविंद सिंह की समाधि स्थल है। नेक्स्ट है, कुचिपुड़ी किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? तो आंध्र प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य कुचिपुड़ी है। बिहू किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? तो असम है जो बिहू का शास्त्रीय नृत्य है। सूर्योदय का देश किसे कहा जाता है? तो जापान को सूर्योदय का देश कहा जाता है। झारखंड का शिमला किसे कहा जाता है? तो रांची को कहा जाता है। ये गलत है, नतरहाट को कहा जाता है। लक्षद्वीप समूह कहाँ पर स्थित है? अरब सागर में है लक्षद्वीप समूह स्थित है। और कितने लक्षद्वीप में द्वीपों की संख्या है? तो छत्तीस है, याद रखिएगा। चोरापुंजी कहाँ पर स्थित है? तो गारो खासी की पहाड़ियाँ पर चोरापुंजी स्थित है, जो कि मेघालय आपका राज्य में है। नंदा देवी चोटी किस राज्य में स्थित है? तो ये उत्तराखंड में नंदा देवी स्थित है। जोजिला दर्रा कहाँ पर स्थित है? तो जम्मू कश्मीर, याद रखिएगा जोजिला दर्रा जम्मू कश्मीर में स्थित है। नेक्स्ट है, जो कि लद्दाख को लेह से जोड़ता था, लेकिन अब देख लिया लद्दाख में पड़ चुका है, तो इंपॉर्टेंट ये सब क्वेश्चन है। नाथुला दर्रा कहाँ पर है? तो नाथुला दर्रा सिक्किम में। गुरु शिखर चोटी किस राज्य में स्थित है? गुरु शिखर आपका राजस्थान में स्थित है। ये सब जितने भी मैं बता रहा हूँ चोटी वगैरह वगैरह दर्रा वगैरह काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको अच्छे से देख लेना है, पीडीएफ लेके रिवाइज कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूर्वी घाट का सबसे ऊंचा पर्वत श्रेणी है? तो महेंद्रगिरी है सबसे ऊंचा श्रेणी है पूर्वी घाट का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूर्वी घाट तथा पश्चिमी घाट का जो मिलन स्थल है वो उसे क्या कहलाता है? तो नीलगिरी पहाड़ी के मिलन स्थल में होता है। आपको पता ही है भारत हमारा जैसे ही है, तो ये सब जैसे पूर्वी घाट हो गया, ये पश्चिमी घाट हो गया, तो दोनों जाकर जहाँ मिलते हैं इस जगह पे, यहाँ पर नीलगिरी पहाड़ियाँ का जो श्रेणी है और इसी जगह दोनों जगह मिलते हैं। तो इसी जगह जो पूर्वी घाट का जो सबसे बड़ा पर्वत है वो महेंद्रगिरी कहलाता है और पश्चिमी घाट का जो सबसे बड़ा पर्वत है वो दोदा बेटा के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशिया के किस देश में सबसे लंबी रेल मार्ग है? तो सबसे लंबी रेल मार्ग है एशिया में चीन है, एशिया में चीन है, याद रखिएगा।
डिगबोई किसके लिए प्रसिद्ध है? तो तेल क्षेत्र के लिए डिगबोई फेमस है। डिगबोई कहाँ पर है? कमेंट करें। होप मैं मैं बता देता हूँ, डिगबोई असम में स्थित है क्योंकि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। विश्व में सर्वाधिक आलू कहाँ पर पैदा होते हैं? तो चीन में सबसे ज़्यादा आलू पैदा होते हैं। विश्व में केले का सबसे बड़ा उत्पादक देश है तो हमारा भारत सबसे बड़ा उत्पादक देश है केले का। भारत में सोयाबीन का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है तो मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा सोयाबीन पाया जाता है, उगाई जाती है। भारत में सबसे ज़्यादा चावल उत्पादक राज्य है तो पश्चिम बंगाल में सबसे ज़्यादा चावल यहाँ पर मिलता है। गेहूं का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है वो उत्तर प्रदेश है। दक्षिण की गंगा किसे कहा जाता है? तो गोदावरी नदी को दक्षिण की गंगा कहा जाता है। भारत में सबसे ज़्यादा चाय उत्पादक राज्य है तो वो असम में सबसे ज़्यादा चाय उत्पादन की जाती है। भारत में सबसे अधिक दाल का उत्पादन किस राज्य में होता है? तो वो भी मध्य प्रदेश में होता है। मसालों की राजधानी किसे कहा जाता है? तो केरल में। केरल में सबसे ज़्यादा मसाला उगाए जाते हैं गाइस। जितने भी आप देखिए लौंग, इलायची, जितने भी आपको सारी मसाला लगभग मिलती है वो केरल में ही ज़्यादा मिलता है। मिर्च वगैरह कई प्रकार के मिर्च यहाँ पर मिलते हैं। कोयला की राजधानी किसे कहा जाता है? तो कोयला की राजधानी झारखंड को कहा जाता है। सोने की खान किस राज्य में स्थित है? तो कर्नाटक में सोने की खान, कर्नाटक में कोलार नाम का जगह है जहां पर सोने की खान स्थित है। नेक्स्ट है, झूम की खेती कहाँ पर होती है? तो उत्तर पूर्व भारत में झूम की खेती होती है, यानी कि नॉर्थ ईस्ट राज्य में। सोपान कृषि की जाती है। सोपान कृषि जो होती है एक प्रकार की कृषि होती है, वो पहाड़ों पर, पहाड़ों की ढलान पर, जैसे हिमाचल प्रदेश, उत्तर उत्तराखंड के पहाड़ जो ढलान होते हैं उसमें सोपान की कृषि अधिकतर की जाती है। कोई उत्तराखंड से है तो अब मैं कमेंट कर सकते हैं गाइस ये सोपान की कृषि क्या होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केसर का मुख्य उत्पादक राज्य कौन है? तो जम्मू कश्मीर में केसर का मुख्य उत्पादन जो होता है। गिर राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है? तो गुजरात में, गुजरात में गिर राष्ट्रीय उद्यान और किसके लिए फेमस है? तो एशियाटिक लायन के लिए फेमस है। याद रखिएगा दोनों क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क कहाँ पर है? तो ये आपका उत्तराखंड में है। हेमिस नेशनल पार्क कहाँ पर है? ये आपका लद्दाख है। हेमिस नेशनल पार्क ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि पहले ये जम्मू कश्मीर में था, लेकिन आप अब ये पहुंच चुका है लद्दाख में और सबसे बड़ा, सबसे ऊंचा नेशनल पार्क है गाइस हमारा हेमिस नेशनल पार्क। आपको कहीं पर आपको देखा मिल जाए कि भारत का सबसे बड़ा नेशनल पार्क कौन है, तो हेमिस नेशनल पार्क करके आइएगा। भारत के किस राज्य में सर्वाधिक वन है? तो मध्य प्रदेश में सर्वाधिक जंगल है। मानस राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है? तो ये असम में है। नामदफा नेशनल पार्क कहाँ पर स्थित है? तो ये अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। पंचमढ़ी जीव संरक्षण अभियान है, ये किस क्षेत्र में है? तो ये मध्य प्रदेश में है पंचमढ़ी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कान्हा नेशनल पार्क किस देश में, किस राज्य में है? तो ये मध्य प्रदेश में कान्हा है। मधुमलाई पशु विहार कहाँ पर मिलेगी आपको? तमिलनाडु में मधुमलाई मिल जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जादूगोड़ा की खान है किसके लिए प्रसिद्ध है? तो यूरेनियम का भंडार है जादूगोड़ा की खान है और जादूगोड़ा आपका झारखंड में स्थित है। नेक्स्ट है, कोयले की शुद्धतम रूप है, तो एंथ्रासाइट है जो कि सबसे ज़्यादा कोयला ये शुद्धतम रूप है।
तो होपफुली गाइस मैंने टॉप 200 क्वेश्चन कराए हैं ज्योग्राफी के, जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और इसको, इस वीडियो को दोबारा आप रिवाइज करके देख लीजिएगा, इसकी पीडीएफ को परचेज करके आप रिवीजन जरूर कीजिएगा गाइस। होपफुली अगर वीडियो जरा से भी यूजफुल लगी हो लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक शेयर करें और इसी तरह जीके एंड जीएस की वीडियो चाहिए हमें कमेंट करके आप ज़रूर बताएं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।